हेल्थ संबंधी जानकारी आपको मिलती रहे, इसलिए ज़रूरी है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। इस वीडियो में बात करते हैं जीभ से कौन से इंडिकेशन मिलते हैं और किन किन बीमारियों के बारे में पहले ही पता चल जाता है। तो देखिए, जो जीभ है, जो दांत है, बत्तीस दांतों के बीच में एक घिरा हुआ मांसल सॉफ्ट आर्गन है जो कि कई बीमारियों के इंडिकेटर को बताता है। देखिए, जीभ पर अगर ध्यान से देखेंगे तो जो उसके किनारे किनारे वाले जो एरिया हैं, अगर इस पर दांतों के निशान हैं यानी टीथ इम्प्रेशन हैं, तो कई इंडिकेटर के प्राथमिक सिम्टम्स हैं, कई बीमारियों के प्राथमिक सिम्टम्स हैं जीभ पर दांतों के निशान का पड़ना। तो बहुत आसानी से आप देख सकते हैं, शीशे में आप देखिए अपने जीभ का जो चारों तरफ का किनारा वाला पोर्शन है, उस पर अगर दांतों के निशान बने हुए हैं तो इसका मतलब शरीर में कुछ एबनॉर्मेलिटी चल रही है। और ये सब प्राथमिक इंडिकेटर हैं कि एबनॉर्मेलिटी जो चल रही है उसका भविष्य में कुछ बड़ी बीमारी होने वाली है। तो अगर आप उसको पहले से समझ लेंगे तो आसानी से उससे बचा जा सकता है और एक बड़ी समस्या को बॉडी में, शरीर में पर पनपने से रोका जा सकता है। तो देखिए, जो दी जीभ पर दांतों का निशान बहुत कुछ कहता है स्वास्थ्य के बारे में, यानी प्राइम इंडिकेशन है, प्राथमिक इंडिकेटर लक्षण है। और उन प्राथमिक इंडिकेटर लक्षणों की अगर बात किया जाए तो जो पहला है हाइपोथायरॉयडिज्म, यानी जो थायराइड हार्मोन है वो कम मात्रा में बन रहा है, ये भी इंडिकेशन हो सकता है। और दूसरा इंडिकेशन हो सकता है कि निकट भविष्य में अनिद्रा की समस्या आने वाली है, यानी अनिद्रा का भी इंडिकेटर है। और तीसरा कि आप तनावग्रस्त रहते हैं या फिर चिड़चिड़ापन के शिकार रहते हैं। और चौथा इंडिकेटर लक्षण क्या है कि खराब पाचन तंत्र, यानी जीभ पर दांतों के जो निशान हैं वो इन चार बीमारियों के बारे में प्राथमिक इंडिकेटर हैं। अब शरीर में जो इंडि, इंडिकेटर लक्षण आ रहे हैं उसको जड़ से ख़त्म करने के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन लेनी पड़ेगी। तो जो पहली मेडिसिन है लाइकोपोडियम 200 डेली दो बूंद सुबह जीभ पर लेना है। और दूसरी दवा है चिलिडोनियम क्यू <clears throat> और कार्डुअस मैरियानस क्यू, दोनों का पंद्रह पंद्रह बूंद एक कप पानी में डालकर तीन टाइम लेना है। और तीसरी दवा है नक्स वोमिका थर्टी डेली रात सोने से पहले दो बूंद जीभ पर। तो इन तीन दवाओं से जो भी दांतों पर निशान है वो ठीक हो जाएंगे। तो इस तरह से क्वालिटी वीडियो अपलोड होते रहें, आपकी जानकारी बढ़ती रहे, तो इसलिए छोटे से मोटिवेशन की ज़रूरत है। आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप।